नमस्ते दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Kusum ki Rasoi में। वो आ रही है दिवाली और दिवाली के समय तो हम ही हम लोग सभी घर के साफ सफाई में तो लगे ही हुए होंगे दोस्तों। तो मैं उसी छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स लेकर आई हूँ जो आपको सभी कामों को आसान और बेहतरीन बनाएगी और साथ साथ समय और पैसे भी बचाएगी। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो में बने रहिए और देखिए कि मैं किस तरह से फूल झाड़ू और झोल झाड़ू और झाड़ू का किस तरह से इस्तेमाल की हूँ। प्लीज़ आप लोग वीडियो में बने रहिए दोस्तों। मैं बहुत ही अच्छी अच्छी इसमें आप लोग को टिप्स बताई हूँ और घर की महिलाएं तो ज़रूर देखिए, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और हमारी वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ हमारी वीडियो शेयर कर दीजिए। तो चलिए चलते हैं अपनी पहली टिप्स और ट्रिक्स की ओर। है कि अक्सर हमारे घर में नई नई झाड़ू आती है दोस्तों, और दिवाली के धनतेरस के दिन तो हमारे यहाँ झाड़ू ज़रूरी ही खरीदा जाता है। तो देखिए मैं इसे हम लोग सभी परेशान हो जाते हैं, नई नई झाड़ू लाते हैं तो मार्केट में तो अब तो प्लास्टिक वाली भी झाड़ू चल चुकी है, मगर हम लोग फुल झाड़ू लाते ही हैं धनतेरस के दिन। तो क्या होता है कि इससे इसमें जो फूल गिरते हैं ना दोस्तों, इसमें ना बहुत सारी गंदगी निकलती है। तो हम लोग ना इससे परेशान होते हैं, परेशान हो जाते हैं। घरों में मतलब झाड़ू देते हैं तो जहाँ मतलब जहाँ तहाँ देते हैं, और ये ना हम सब जगह साफ़ करने के बजाय ये और ही मतलब हमारी जो घर है वो गंदी हो जाती है। तो चलिए मैं इसी का एक उपाय लेकर आई हूँ। आप इस तरह से प्लास्टिक में झाड़ू को पहले इस तरह से भर दें और इसके बाद इस तरह से हाथों से हाथों की सहायता से इसे रगड़ ले। देखिए किस तरह से एकदम साफ हो जाएगी दोस्तों, और घर में इस तरह से हमारी गंदगी फैलेगी भी नहीं, मतलब इसका जो फूल है वो मतलब घरों में नहीं गिरेगा। तो आप लोग ये वाला टिप्स ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों। इस तरीके से देखिए मैं इस तरह से उठा उठा कर इसके सारे जो गंदगी है वो मैं एक प्लास्टिक में अच्छे से निकाल लूँगी। देखिए, और हमारा घर भी गंदा नहीं होगा। ऐसे मैं बाहर कर रही हूँ दोस्तों, घर में नहीं कर रही हूँ, क्योंकि घर में ये बहुत ही फैल जाएगा दोस्तों, फिर तो हमें कोई फ़ायदा ही नहीं रहेगा। तो देखिए इस तरह से इसकी गंदगी जो है वो बाहर निकल गई है। इसी तरह से हमें साफ कर लेना है। चलिए मैं एक और ट्रिक बताती हूँ दोस्तों आपको। एक तो प्लास्टिक वाला हो गया है, एक और मैं बताती हूँ। ये नई झाड़ू से ही हम लोग परेशान हो जाते हैं क्योंकि इसमें जो है वो गंदगी निकलती है और हमें हमें हमारे घरों में ये एकदम चारों तरफ फैल जाती है। तो फिर झाड़ू झाड़ू का जो फैल जाती है तो फिर हम लोग को और भी घर साफ करना पड़ जाता है, इससे हम लोग परेशान ना हो। तो देखिए आपको घर में कोई भी अगर टूथब्रश है ना दोस्तों, या बड़े वाले कपड़ा धोने वाला जो ब्रश आता है, उससे आप इस तरह से रगड़ कर करेंगे, इसे रगड़ लेंगे एक बार, तो ये सारा जो इसका इसके अंदर जो गंदगी रहती है और इसके अंदर जो वो फूल रहता है वो सारा निकल जाता है एक बार में। देखिए कितना सारा एकदम ये एक बार में ही निकल चुकी है। तो इस तरह से अगर आप लोग सफाई करेंगे दोस्तों तो झाड़ू का झंझट एकदम ख़त्म हो जाएगा और एक बार में निकल जाएगा। और फिर आप झाड़ू से घरों में अच्छे से घर को साफ़ कर सकते तो देखा एक ब्रश का कमाल दोस्तों, आप लोग एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। हमारी ये टिप्स कैसी लगी आप हमारे साथ कमेंट में इसे ज़रूर शेयर करिए और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम मैं चलूँगी नेक्स्ट टिप्स की ओर। तो नेक्स्ट टिप है हमारा झाड़ू को ही लेकर दोस्तों। घरों में ये सीख वाले झाड़ू या हम लोग नारियल वाला झाड़ू भी इसे बोलते हैं। तो ये झाड़ू क्या होता है दोस्तों, मैं चलिए इसका एक पेस्ट बताती हूँ। तो देखिए ये हम घर पे झाड़ू लाते हैं तो इससे भी हमें मतलब सफाई करने में दिक्कत होती है। देखिए इसका जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, काफ़ी सीख वाले झाड़ू को ना दोस्तों ऊपर वाला जो हिस्सा होता है ये बहुत ही पतले होते हैं और पतले होने की वजह से हम लोग अच्छे से इसे सफाई नहीं कर पाते। और बीच में देखिए जब भी आप झाड़ू लीजिएगा तो इस तरह से यहाँ पे अच्छे से बंधे हुए होने चाहिए, एक कांटी लगी होनी चाहिए और लकड़ी का एक टुकड़ा होना चाहिए बीच में, तभी जो ये झाड़ू परफेक्ट होती है दोस्तों। देखिए चलिए मैं क्या करूँगी, इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है इस तरह से कैंची आपके पास तो होगा ही दोस्तों, या तेज धार धार वाली चाकू जो तो चाकू तो होगी ही, तो आप लोग क्या करें उससे भी इसे इस तरह से ऊपर वाले हिस्से को कट कर ले, क्योंकि जब भी हम लोग सफाई करते हैं या अपने घरों में या घरों के बाहर अपने आंगन में इसे झाड़ू से, नारियल वाले झाड़ू से सफाई करते हैं तो क्या होता है कि अच्छे से झाड़ू देने में बनता नहीं है दोस्तों, अच्छे से सफाई हो नहीं पाती है, क्योंकि इसका ऊपर वाला जो हिस्सा होता है वो बहुत ही पतला होता है। तो चलिए मैं इसका भी उपाय बता दी हूँ दोस्तों, इसे हमें कर लेना है ऊपर से कट। तो आपको ये टिप्स और ट्रिक्स कैसी लगी आप हमारे साथ कमेंट में एक बार ज़रूर शेयर करिएगा। और देखिए कितनी अच्छी सी हमारी जो ये झाड़ू से सफाई हो रही है। तो चलिए मैं चलती हूँ अपने नेक्स्ट टिप्स और ट्रिक्स की ओर। तो चलिए नेक्स्ट टिप्स की ओर हम लोग चलते हैं दोस्तों। तो ये मेरी नई वाली है मकड़ी जाला साफ़ करने वाली झाड़ू और ये हमारी पुरानी वाली है। तो पुरानी वाली अक्सर क्या होती है दोस्तों, हम लोग साफ़ करते करते देखिए इसमें कैसे मकड़ी का जाला साफ पूरा एकदम भर चुकी है और इस तरह से हमारी ख़राब भी हो चुकी है। तो एक ब्रश की सहायता से मैं इसे साफ़ भी करूँगी और इसे और भी कितने अच्छे से साफ़ करना है दोस्तों मैं आगे आपको बताऊँगी, तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। और क्या होता है दोस्तों, अक्सर ये लकड़ी वाली हम लोग लाते हैं तो हमारी जो ये टूट जाती है साफ़ करते करते, मगर ये लकड़ी वाली होती है जो टूट जाती है तो हम लोग क्या करते हैं इसे फेंक देते हैं कचरे के डब्बे में। तो हम लोग आज इसे फेंकेंगे नहीं दोस्तों। इस तरह से देखिए आपके पास कोई भी डंडा हो या लकड़ी का हो, लकड़ी का हो या इस तरह से फिर लोहे का, तो हमें क्या करना है, इसे इस रस्सी की सहायता से हमें बांध लेनी है, किसी डोरी की सहायता से हमें बांध लेनी है। तो देखिए ये मैं कितने अच्छे से मजबूती से बाँध ली हूँ। तो देखिए मैं ऊपर वाला जो हिस्सा है, देखिए इस तरह से हमारा तो ख़राब हो चुका है दोस्तों, तो इसे तो हम फेंकेंगे नहीं और दिवाली का समय है तो इसे किसी तरह से मैं इसे इस तरह से बाँध कर मैं इसे किस तरह से साफ़ करूँगी आप लोग वीडियो में प्लीज़ बने रहिए। तो देखिए मैं इसे रबड़ की सहायता से इसे मैं बाँध रही हूँ, देख सकते हैं आप लोग दोस्तों। देखिए और इसे हम अच्छे से फैला दूँगी। तो देखिए कितना अच्छा से हो गया है दोस्तों, और नीचे वाला भी हमारा खिला खिला है, ऊपर वाला से हम इस तरह से सफाई करने के लिए रेडी हो चुकी है। तो आपको ये हमारी टिप्स और ट्रिक्स कैसी लगी आप हमारे साथ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। इस तरह से पोछा वाला एक बार लीजिएगा दोस्तों। ये ये जो है ना, ये स्टील वाला है, और स्टील वाला क्या होता है अक्सर ये टूटता नहीं है दोस्तों। और ये देखिए ये इसे इस तरह से ये मोड़ने पर ना पानी भी इसका सारा मतलब पोछे के अंदर जो जितना भी पानी रहता है वो निकल जाता है। और देखिए इस तरह से मैं ली थी एक पुराना वाला ये मेरा पोछा है, तो ये मैं ली थी तो ये क्या हो गया था, ये मेरा टूट गया था। और ये देखिए ये हाथ से भी मोड़ने, हाथ से भी इसको निचोड़ने के लिए था, तो ये ज़्यादा दिन तक टिकता नहीं है दोस्तों। तो आप लोग कोशिश करना कि इस तरह से ना ले। और ये टूट भी गया है ना दोस्तों, देखिए मैं इसका कितना अच्छा यूज कर ली हूँ, आप लोगों में दिखा रही हूँ। एक डंडे को लेकर मैं इस तरह से रस्सी की सहायता से इसे मैं मजबूती से बाँध दी हूँ। और इसे ना मैं घर के बाहर पोछा लगाती हूँ, मतलब घर में नहीं, घर के बाहर ही पोछा लगाती हूँ। और नेक्स्ट टिप्स है हमारा, ये देखिए हम लोग घरों में अक्सर मेरे हमारे पुराने झाड़ू क्या होते हैं वो मतलब सफाई करते करते ना गंदी हो जाती है और गंदी हो जाती है और अक्सर हम झाड़ुओं को धो नहीं सकते हैं। तो आज मैं इसका एक बहुत ही आसान टिप्स और ट्रिक्स लेकर आई हूँ। आप लोग क्या करें कि इसे धोने से तो हमारी झाड़ू तो ख़राब हो जाएगी, मगर इस पर पाउडर डालेंगे दोस्तों तो ख़राब नहीं होगी और हमारी झाड़ू भी है वो साफ़ हो जाएगी। मतलब इसे पाउडर के साथ हमारी जितनी भी झाड़ू की गंदगी है वो सारा बाहर पाउडर के साथ बाहर निकल कर चली आएगी और बहुत ही एकदम अच्छी हमारी झाड़ू जो है वो साफ़ हो जाएगी और हमें झाड़ू को धोने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और हमारी झाड़ू भी साफ़ हो जाएगी। तो आपको ये टिप्स और ट्रिक्स कैसी लगी दोस्तों, आप हमारे साथ कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा और एक लाइक ज़रूर करिएगा, इसे एक बार ट्राई और ज़रूर करिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप्स की ओर चलते हैं। अक्सर हमारे घरों में झोल झाड़ू झोल झाड़ू तो होते हैं दोस्तों। देखिए ये वाला जो झोल झाड़ू है वो हम लोग साफ़ करती हूँ तो क्या होता है कि झोल जो है ये इसमें फंस जाती है। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो इसमें ये फंसे ना और आसानी से जो इसका मकड़ी का जाला है वो बाहर आ जाए झोल झाड़ू से। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसमें ना थोड़ा सा पहले हम लोग झोल झाड़ने से पहले, मकड़ी का जाला साफ करने से पहले इसमें ना थोड़ा सा मैं पाउडर का छिड़काव करूँगी। ऐसा इसलिए करेंगे दोस्तों क्योंकि इस पर ना पाउडर की चिकनाहट आ जाएगी और जो भी हम मकड़ा का मकड़ी का जाली और झोल इसको साफ करूँगी घर का, तो क्या होगा, इसमें चिपकेगा नहीं और आसानी से आ, मतलब कोई भी ब्रश लेंगे ना दोस्तों, आसानी से ये बाहर आ जाएगी। तो ये टिप्स और ट्रिक्स कैसी लगी दोस्तों, एक बार ट्राई और ज़रूर करिएगा। और हमारी सारी टिप्स और ट्रिक्स आपको कैसी लगी आप हमारे साथ कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। और प्लीज़ दोस्तों, हमारी टिप्स और ट्रिक्स अच्छी लगती है, हमारी मेहनत अच्छी लगती है तो एक लाइक कर दीजिए और हमारी हमारी वीडियो को फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए। और हमारी वीडियो को प्लीज़ पसंद करते हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आती रहूँगी ऐसी ही नई नई टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तो आपको ये टिप्स और ट्रिक्स कैसी लगी दोस्तों, आप हमारे साथ कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। मिलूंगी आपसे ऐसी ही नई नई टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय।